तो इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं बजट की, और ये योजनाएं भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। कई लोग सवाल पूछ रहे थे, सर आप CGL की तैयारी करवा रहे हैं, जेई की utpad sipahi सबकी तैयारी करवा रहे हैं, PDF आप दे रहे हैं, ठीक है, और इंग्लिश हिंदी दोनों में आपकी वीडियो रह रही है, आप यहाँ पे करंट अफेयर्स क्यों नहीं बना रहे, कम कम क्यों बना रहे हैं? इसी का तो हम वेट कर रहे थे। मैं मान लीजिए 50 वीडियो बनाऊंगा और 50 में से आपको काम आ जाए, क्या दिक्कत है? मैं यहाँ पे वही वीडियो बनाऊंगा जो आपके लिए काम आएगी। तो यहाँ पे योजनाओं से सवाल पूछे जाएंगे और 100% पूछे जाएंगे, और ये मेरी गारंटी है कि इससे सवाल आएंगे ही। तो हम देखेंगे बजट 2022-23, और कॉपी पोस्ट पेस्ट वाली वीडियो में नहीं बनाता, आपको पता है। आप यदि मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, कैसे कैसे क्या मैं पढ़ा रहा हूँ, सारी चीजें डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो यहाँ पे सारी डिटेल में चर्चा करेंगे, कौन कौन सा आर्टिकल है, पूरी चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम लोग आर्टिकल को देख लेते हैं। ये जो बजट है, ठीक है, सबसे पहले हमको पता है कि स्टेट में भी एक बजट आता है और केंद्र में भी एक बजट आता है, ठीक है। तो उसमें स्टेट बजट जो है और केंद्र बजट है, तो केंद्र बजट में आर्टिकल कौन सा है, किस आर्टिकल में जो है इसकी चर्चा की गई है, तो आर्टिकल 112 में केंद्र बजट की चर्चा की गई है। दूसरी बात, राज्य में कौन से आर्टिकल में की गई है, तो आर्टिकल 202 में। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि सर क्या बजट नाम जो है, ये बजट नाम क्या हमारे भारतीय संविधान में है? बिल्कुल भी नहीं है। आर्टिकल 112 और आर्टिकल 202, इस आर्टिकल में क्या कहा गया है? आर्टिकल 202 में कहा गया है कि राज्यपाल बजट को पेश करेगा, और आर्टिकल 112 में कहा गया है कि राष्ट्रपति पेश करेगा, मगर बजट शब्द की यहाँ पे उपयोग नहीं की गई है। यहाँ पे कहा गया है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जिसे वार्षिक वित्तीय विवरण हिंदी में कहा जाता है। हमने एक बहुत बड़ी बात कही, आपने गौर किया होगा कि आर्टिकल 202 में कहा गया है कि राज्यपाल जो है बजट को पेश करेगा सदन में, मतलब विधानसभा में ये पेश किया जाएगा, ठीक है, और ये यहाँ पे संसद में किया जाएगा। अब यहाँ पे राज्यपाल तो करते नहीं है, बेसिकली राज्यपाल जो कहते हैं कि आप जो है बेसिकली वित्त मंत्री को कि आप कर दीजिए, ठीक है, तो वित्त मंत्री यहाँ पे जो है पेश करते हैं बजट। हालांकि कोई जरूरी नहीं है कि वित्त मंत्री के पास बंदिशें हैं कि वही करेंगे, उनकी तबीयत खराब है, कोई भी कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्वेश्चन पूछा जाएगा क्या बजट जो है सिर्फ वित्त मंत्री ही पेश कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं, कोई भी मंत्री पेश कर सकते हैं, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ तक हमने चीजों को समझ लिया। और एक चीज हम लोग समझ लेते हैं कि ये जो बजट पास हुआ है ये किस डिपार्टमेंट ने पास किया है, तो डेफिनेटली फाइनेंशियल जो डिपार्टमेंट होती है वो पास करती है बजट। और यहाँ पे रामेश्वर उरांव जी हमारे वित्त मंत्री हैं। आपको ये भी पता होना चाहिए कि रामेश्वर उरांव जी झारखंड के सबसे वयस्क, मतलब सीनियर सिटीजन वाले, सबसे वयस्क जो है, सबसे एज वाले एमएलए हैं, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद हेमंत सोरेन जी, हेमंत सोरेन जी बरहेट विधानसभा क्षेत्र से हमारे विधायक हैं, ठीक है, और हमारे मुख्यमंत्री भी। और इन्होंने बरहेट विधानसभा क्षेत्र साहिबगंज जिले में पड़ता है। एक चीज ये भी जान लीजिए, इन्होंने दुमका से भी जो है एमएलए का चुनाव जीत लिया था, मतलब दो जगह से खड़े हुए थे, दुमका और बरहेट। दुमका से भी चुनाव जीता, बरहेट से भी जीता, मगर दुमका वाला सीट इन्होंने छोड़ दिया, क्योंकि छोड़ना पड़ेगा भाई एक जगह से, क्योंकि दो जगह आप विधायक रह नहीं सकते, तो यहाँ पे छोड़ना पड़ा इनको। और छोड़ने के बाद यहाँ पे उपचुनाव हुआ, जहाँ पे बसंत सोरेन जी यहाँ पे विधायक बन के उभरे और दुमका के विधायक अभी बसंत सोरेन जी है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और बजट की हम लोग बात करें तो 3 मार्च 2022 को ये अभिभाषण इसका दिया गया। अभिभाषण, बजट जो है एक तरह का भाषण ही होता है, ठीक है, इसमें कुछ पैसा वैसा निकलता नहीं है अभी, वो प्रोसेस तो बाद में होगी, ठीक है। अब पूछेंगे सर ये बजट होता क्या है, थोड़ा बताइए। बजट की हम लोग बात करें तो बजट जो है फ्रांसीसी शब्द जो है, फ्रेंच जो वर्ड है बगेट से आया है, ठीक है, जिसका मतलब है स्मॉल लेदर पर्स, छोटे चमड़े का पर्स। तो ये बेसिकली चमड़े का थैला होता था, उसमें पहले बजट वगैरह लेके आते थे लोग, ठीक है। अब बजट की हम लोग बात करें तो बजट और इकोनॉमिक सर्वे, दो वर्ड का आपने सुना होगा नाम। इकोनॉमिक सर्वे का मतलब होता है आर्थिक सर्वेक्षण, जिसकी वीडियो मेरी अब आएगी इसके बाद, ठीक है। बजट पे भी मेरी और एक वीडियो आएगी, क्योंकि काफी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने दो पार्ट में इसे बनाने का निर्णय लिया है। अब देखिए, मैंने कहा इकोनॉमिक सर्वे और बजट, दो शब्द आपने सुना होगा। अब यह इकोनॉमिक सर्वे क्या होता है? इकोनॉमिक सर्वे का मतलब है कि पिछले वर्ष आपने क्या क्या काम किया, उसकी स्टडी करना को उस जो है आर्थिक सर्वेक्षण कहते हैं। नाम ये सर्वेक्षण। बजट का मतलब क्या होता है? बजट का मतलब है कि आगामी साल आप क्या करना चाहते हैं, कितना पैसा लगाने चाहते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो बजट होता है, जैसे मार्च में जो है ये हुआ, मतलब कि अप्लाई हुआ, ठीक है, यहाँ पे आया, और ये अप्रैल 2022 से लेकर 2022 से लेकर यहाँ पे मार्च 2023 तक ये जो है क्या क्या खर्च होगी उसकी यहाँ पे चर्चा की गई है, ठीक है, लगाइए, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। इकोनॉमिक सर्वे समझ लिया, बजट भी समझ लिया। हालांकि बजट के बारे में ये भी बता दूं कि बजट का जो डॉक्यूमेंट होता है उसमें सारी चर्चा ये भी रहती है कि हमने पिछले साल में ये किया वो किया, क्योंकि भाषण देना है तो बड़ाई तो अपना करना पड़ेगा, ठीक है, तो ये तो दिया जाता है। लेकिन बजट का मतलब ये होता है कि आगामी वर्ष में क्या करना सरकार। चलिए आगे हम लोग जान लेते हैं। अब बजट जो है पास होगा तो उसमें पैसा लगेगा, तो पैसा कितना खर्च करना है, तो आपको जब आमदनी जब तक नहीं होगी तब तक आप खर्च कैसे करोगे। तो आमदनी के बारे में चर्चा बजट में रहती है कि रुपीज कम फ्रॉम, कहाँ से पैसा आया है, पैसा आया है कहाँ से कहाँ से, देख लीजिए। ग्रांट इन एड, ठीक है, ग्रांट इन एड जिसे कहते हैं सहायता अनुदान, जिसकी चर्चा आगे हम लोग करेंगे, ठीक है, टेंशन मत लीजिए। 17.22%, पहले डेटा जान लीजिए। उसके बाद बोरोइंग, बोरोइंग क्या होता है उसकी भी चर्चा करेंगे, 17.80%। उसके बाद रिकवरी ऑफ लोन ठीक है। रिकवरी ऑफ लोन का मतलब है कि लोन से रिकवरी से जितनी भी यहाँ पे फायदा हो रही है सरकार को, तो वो हो रही है 0.08% सबसे कम। तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा डेटा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद state share of central capital जो कि 26.71%, जो कि सबसे ज्यादा है, बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, अब देखिए होता ये है कि आपको आपने देखा होगा SGST petrol वगैरह लेते होंगे ना, तो उसमें देखिएगा कभी पुर्चा लेके देखिएगा स्लिप, तो आपको मिलेगा। उसके बाद CGST लिखा रहता है, CGST और SGST, मतलब सेंटर का भी GST होता है, टैक्स होता है, और सेंटर का भी होता है, स्टेट का भी होता है। इसका मतलब ये हुआ कि देखिए टैक्स जब कलेक्शन होता है ना, तो उसमें सेंटर की भी भागीदारी होती है और स्टेट की भी होती है। मान लीजिए 100 रुपया का एक यहाँ पे मान लीजिए टैक्स वसूला गया, मान के चलते हैं 50-50 वसूला गया, 50%। तो यहाँ पे 50 रुपया मान लेते हैं कि सेंटर को मिला, 50 रुपया यहाँ पे स्टेट को मिला, वो डिपेंड करता है। तो ये मान लीजिए रेशियो में मिला हमको, ठीक है। तो इसे ही कहते हैं state share of central taxes, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद है स्टेट ओन टैक्स, ठीक है। स्टेट का जो ओन टैक्स है वो कितना है, 24 पॉइंट, मतलब स्टेट में जो अपना टैक्स लगाया गया। उसके बाद स्टेट ओन नॉन टैक्सेस, तो ये है 13.61%। ये क्या है, इसकी चर्चा चलिए आगे हम लोग करते हैं। अब देखिए स्टेट ओन नॉन टैक्सेस क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि गैर कर राजस्व या गैर कर प्राप्तियां सरकारी राजस्व है जो करों से उत्पन्न नहीं होती है। नाम ही है स्टेट ओन, मतलब स्टेट का अपना, नॉन टैक्स मतलब टैक्स लगा के यह पैसा वसूला नहीं गया है। तो पूछेंगे सर कैसे वसूला गया है, तो ये वसूला गया है बॉन्ड लगा के। देखिए सरकार की बहुत सारी कंपनी होती है, चाहे सेंटर की हम लोग बात करें चाहे स्टेट की, सरकारी कंपनी होती है, उसको फायदा होता है नुकसान होता है। तो जो यदि फायदा हो रहा है तो जो फायदा हो रहा है उससे जो रेवेन्यू आएगा, पैसा आएगा, उसे ही कहते हैं स्टेट ओन नॉन टैक्सेस। समझ गए आप? जैसे बिजली कंपनी है मान लेते हैं, उससे जो फायदा हो रहा है, तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। उसके बाद दूसरा है ग्रांट इन एड। ये क्या होता है भाई? तो ये केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार को अनुदान मिलता है, इसे कहते हैं ग्रांट इन एड, ठीक है। आपको पता है कि अनुदान वगैरह मिलती है, जैसे मनरेगा वगैरह हो गया तो अनुदान वगैरह सरकार। और आपको ये भी पता है कि बिहार सरकार हमेशा कहती है कि भाई हमें विशेष राज्य का दर्जा दो। क्यों कहती है? क्योंकि उससे विशेष अनुदान मिलेगा तो बिहार की प्रगति होगी। तो इसी तरह जो है प्रत्येक राज्य ये डिमांड करती है, बिहार ज्यादा करती है इसलिए बिहार का हमने एग्जाम्पल लिया। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे budget borrowing, budget off budget financing भी इसको हम लोग कहते हैं। ये क्या होता है भाई? ये होता ये है कि मान लीजिए सरकार की आमदनी है 1000 करोड़ रुपया, मान लेते हैं कि 1000 करोड़ रुपया आमदनी है, ठीक। ये आमदनी का मतलब कि पैसा जो है टैक्स वगैरह से सब वसूल लिए सर। अब मान लीजिए कि इसका खर्चा हो जा रहा है, मान लीजिए कि 1000 करोड़ आमदनी है और इसका हो जा रहा है 1200 करोड़, आमदनी से खर्चा ज्यादा हो जा रहा है। मतलब गाना आपने सुना होगा ना, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया वाला हिसाब किताब, वही चीज है। अब इस कंडीशन में क्या होगा, राजकोषीय घाटा होगा, जिसको कहते हैं फिस्कल डेफिसिट। मतलब जितना आमदनी नहीं है उतना खर्चा हो गया, ठीक है, तो इसको कहते हैं फिस्कल डेफिसिट। अब इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, मान लीजिए हमारी जितनी आमदनी नहीं है हम उससे ज्यादा यदि हम लोग को मान लीजिए खर्च करना ही पड़ेगा, बीमार हो गए या हमें एजुकेशन करना है, तो हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोग बेसिकली लोन वगैरह ले लेते हैं, या किसी रिश्तेदार से बोलते हैं भाई दे दो, रिश्तेदार आजकल देते हैं नहीं, तो हम लोग बेसिकली लोन लेते हैं। उसी तरह से सरकार क्या करेगी, सरकार करती ये है कि सरकार की अपनी कंपनी होती है बहुत सारी, जैसे हम लोग बात करें तो LIC हो गया, ये जितनी भी इस तरह की एजेंसी होगी, ठीक है, उससे कहेगी आप एक काम करिए, आप अपना बॉन्ड निकाल लीजिए, शेयर निकाल लीजिए और उसको मार्केट में बेच दीजिए, ठीक है, और बेचने के बाद जो आपको फायदा होगा हमको दे दीजिए। तो इससे फायदा क्या हुआ कि सरकार का जो 1000 करोड़ का आमदनी हुआ था, इससे सरकार को अब खर्च करना नहीं पड़ा, ठीक है, सरकार को अलग से बाहर से दूसरी कंपनी ने दे दिया, ठीक है, मतलब ये सरकार का अपना ही आदमी है लेकिन दूसरी कंपनी ने दे दिया, तो सरकार को अपना कोष से खर्च नहीं करना पड़ा, राजकोषीय घाटा नहीं हुआ। इसे ही कहते हैं बजट बोरोइंग। बहुत सिंपल सी बात, टेंशन मत लीजिए। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए समोसे की दुकान है, आप गए, 15 तरह का समोसा है, मुंह में पानी आ गया, आपके पॉकेट में पैसे हैं पीछे, पॉकेट के पीछे में पैसे रखे, लेकिन दोस्त को दिखा रहे हैं खाली पर्स कि देखो भाई खाली पर्स है। क्या करेगा दोस्त, बोलेगा भाई दोस्त है, दोस्ती यारी है, खिलाना तो पड़ेगा भाई। दोस्त ने क्या किया, चलो भाई दिलदार वाला दोस्त था, समोसा खिला दिया। इससे क्या फायदा हुआ, आपके पॉकेट में जो छुपा के आपने पैसे रखे थे बच गया, और आपका दोस्त तो अपना ही था, ठीक है, दोस्त के पॉकेट से पैसे गए। तो इसे ही हम कहेंगे जो बोरोइंग वाला जो हिसाब किताब आप देख रहे हैं, यही चीज है, समझ गए होंगे आप। चलिए, फिस्कल डेफिसिट हमने बता दिया कि आमदनी से यदि खर्च ज्यादा हो जाए तो उसको हम लोग बोलते हैं फिस्कल डेफिसिट। अब रुपीज गोज टू, चलिए ये तो आमदनी बात हो गई। बजट में यह भी बताया जाता है कि हम लोग खर्च कितना करेंगे, आने वाले वित्तीय वर्ष में कितना खर्च करेंगे, ठीक है। तो ये खर्च कितना करेंगे, अलग अलग डिपार्टमेंट में खर्च करेंगे, जैसे हेल्थ एंड ड्रिंकिंग वाटर में सबको पानी पिलाना है, हेल्थ की यहाँ पे देखनी है, एजुकेशन में खर्च करना है। तो ये सारी चीजें यहाँ पे दी गई हैं जो आपको डेटा याद रखना पड़ेगा। सबसे अच्छी जो सरकार की बात मुझे ये लगी और एग्जाम पर्पज से आपको पूछा भी जा सकता है, वो एजुकेशन में 13.4% जो है यहाँ पे खर्च करने जा रही है सरकार। तो इससे आप पता लगा पा रहे हैं कि यहाँ पे जो है टीचर की वैकेंसी आने वाली है, ये अंदाजा लगा लीजिए आप, ठीक है। चलिए इतना अंदाजा आपने लगा लिया। आगे हम लोग बात करेंगे और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, परसेंटेज याद रखिएगा। चलिए इसके पीडीएफ फाइल मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, देख लीजिएगा। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है, ये बजट की एक झलक है, ठीक है। इसमें देखिए ध्यान से, तो यह स्रोत दिखाया गया है कि कहाँ से पैसा आ रहा है, ठीक है। इसको इंग्लिश में लिख दिया, जो इंग्लिश मीडियम वाले चाहते हैं, जैसे मेरा पीडीएफ इंग्लिश में भी मिलता है उसी तरह से बजट भी इंग्लिश में देख रहे हैं। उसके बाद ये है वास्तविक, वास्तविक बजट का मतलब है, देखिए ध्यान से 2020-21, ठीक है, 2020-21, तो 2020 और 21 में कितना खर्च हुआ था ये तो हमें पता चल गया क्योंकि वो तो पास हो चुका, इसलिए हमने लिखा इसे वास्तविक कि इतना भैया हमें खर्च हो गया। अब उसके बाद है 2021-22, 2021-22 अभी भी खत्म नहीं हुआ है, हुआ है क्या, अभी भी मार्च महीना बाकी है। तो इसलिए क्या होता है कि इसमें अभी भी एस्टिमेट लगाया गया है कि मान लीजिए सरकार ने 2021-22 के लिए जब बजट पिछले साल जो है पास किया था और वो रामेश्वर उरांव जी ने ही पास किया था। एक इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है कि Rameshwar Oraon ji as a finance minister कितनी बार बजट को पास जो है विधानसभा में रखे, तो आंसर होगा 2 बार, एक बार अभी और पिछले बार, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए अब पिछली बार जो 2021-22 का बजट रखा गया था, ठीक है, अब जो है मार्च पहुंच चुका है, तो सरकार को एक आमदनी का अंदाजा लग गया कि हमने भाई इतना इतना खर्च किया है, मार्च में इतना करेंगे, ठीक है। तो इसे कहते हैं बजट अनुमान, क्योंकि अभी भी पूरा डिटेल नहीं आया क्योंकि अभी भी एक महीना बाकी है, तो इसलिए ये अभी भी अनुमानित ही है, बजट अनुमान आप समझ गए हैं। उसके बाद संशोधित अनुमान जो है वो क्या होता है, 2021-22 का ये जो है संशोधित, सॉरी यहाँ पे हमने बताया था बजट अनुमान, तो ये सॉरी मैंने एक गलती बता दिया था। बजट अनुमान का मतलब ये हुआ कि जब 2021-22 में बजट आया था, 21-22 में रामेश्वर उरांव जी बजट पास कर चुके थे पिछले बार, तो उन्होंने ये अनुमान लगाया था कि हमने इतना खर्चा करना है, ठीक है, तो उसे हम ये कहते हैं। जबकि अब जो है एक महीना बाकी है, तो अब यहाँ पे रिवाइज किया गया है कि भाई हमने फरवरी तक इतना खर्चा किया है और इतना खर्चा करने की उम्मीद है, तो इसे हम कहते हैं संशोधित अनुमान, ये वाला, ठीक है। तो गलत करने के लिए मैं सुधार दूंगा, टेंशन मत लीजिए। आगे हम लोग बात करेंगे रुपीज इन करोड़। अब बजट अनुमान, बजट एस्टिमेट 2022-23 जो कि इस बार लगाया गया है कि हमने इतना खर्चा अब करना है, ठीक है। I hope आप समझ गए। चलिए कोई भी डाउट होगा कमेंट करिएगा। आगे हम लोग बात करेंगे बजट अनुमान, जो कि हमने बता दिया, तो इसको हमने पूरा लिख दिया है, संशोधित अनुमान भी हमने लिख दिया है। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे अध्यक्ष महोदय, ठीक है। ये वाला सिर्फ हमने यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया है बजट का, बाकी कुछ भी नहीं किया। इसलिए किया है क्योंकि ये अध्यक्ष महोदय क्यों कहा गया है, क्योंकि ये वित्त मंत्री भाषण देते हैं और अध्यक्ष महोदय, ठीक है। उसके बाद स्पीकर के पास ये अधिकार होता है कि कोई भी मनी बिल है या नहीं है वो डिसाइड स्पीकर ही करता है, ये भी याद रखिएगा। चलिए अब रामेश्वर उरांव जी ने जो पहली बातें कही, क्या कही? उन्होंने कहा कि यूनिवर्सल पेंशन स्कीम हमने लाया है भाई, और हम लोग बहुत उन्नति कर रहे हैं, और जो वृद्ध जन है, जो सीनियर सिटीजन है, उनको हम लोग सहायता दे रहे हैं। सिर्फ वृद्ध जन ही नहीं, जो विडो वगैरह हैं, जो एकल महिलाएं हैं, जो अकेले रहती हैं, एकल जो महिलाएं हैं, उनको भी यहाँ पे सहायता देने की बात की गई है। उसके बाद सीएम सपोर्ट स्कीम की बात की गई, जिसपे हमने सेपरेट वीडियो भी बनाया है, ठीक है, वो वीडियो भी देख लीजिएगा। स्कीम योजना की एक अलग से हमने जो है प्लेलिस्ट बनाई है, उसको भी एक बार देख लीजिएगा जरूर, ठीक है। तो ये बातें की गई। उसके बाद universal pension scheme, universal pension scheme क्या होता है, जिसकी हमने चर्चा यहाँ पे की है। सीएम सपोर्ट की हम चर्चा इस वीडियो में भी करेंगे, टेंशन मत लीजिए। यूनिवर्सल पेंशन स्कीम क्या है, इसमें जो है, इसमें साफ लिखा है कि गरीब, निःशक्त, निराश्रित, जिनमें विधवा, एकल, परित्यक्त महिलाएं, ठीक है, जो जिनको डाइवोर्स जो महिलाएं होती है, ठीक है, यूनिवर्सल पेंशन स्कीम उनको मिल पाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे 1000 महीने की 5 तारीख को प्रति माह जो है यहाँ पे उनके बैंक खाता में प्राप्त होगा पैसा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक बात की गई है कि बीपीएल कार्ड आप दिखाना नहीं पड़ेगा, कोई दूसरा जो है यहाँ पे पहचान पत्र से आप ले सकते हैं इस चीज को, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा। और इसके लिए 100 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। चलिए, सीएम सपोर्ट स्कीम में क्या है? सीएम सपोर्ट स्कीम में 25 रुपया प्रति लीटर जो है पेट्रोल में डिस्काउंट मिलेगा, सब्सिडी मिलेगा। आपको पता है कि सरकार ने, केंद्र सरकार ने पेट्रोल की दाम बढ़ा दी थी, अलग अलग राज्य सरकार ने भी बढ़ा दी थी, ठीक है, मतलब घटा दी थी, सॉरी घटा दी थी। अब हमारे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने क्या कहा, इन्होंने किया ये कि उन्होंने घटाया नहीं, उन्होंने एक स्कीम लॉन्च कर दी, ठीक है, ताकि लोगों को भी पता चल पाए कि हम लोग ये कर पा रहे हैं, हम लोग ये कर रहे हैं, ठीक है, लाइमलाइट, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अधिकतम 10 लीटर में प्रति लीटर जो है आपको 10 लीटर तक ये आपको मिलेगा, मतलब 25 गुना 10 आपको सब्सिडी मिलेगी 250 रुपया, और ये सिर्फ और सिर्फ बाइक के लिए जो है दी जाती थी, ठीक है। चलिए आगे हम लोग चर्चा करेंगे यूनिवर्सल पेंशन स्कीम के बारे में। तो हमने बताया कि मेल हो या फीमेल, 60 वर्ष से ज्यादा वाले व्यक्तियों को यह फायदा मिल सकता है यह स्कीम। दूसरा हमने ये भी कहा था कि 18 वर्ष अथवा इससे अधिक आयु की जो डाइवोर्स महिला है या जो 45 वर्ष अथवा उससे अधिक उम्र की एकल महिला है। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे। तो हमने यहाँ पे पूरी डिटेल में चर्चा की है कि कैसे मिलेगा, ऑलरेडी हमने बता भी दिया, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। दो स्कीम हमने यहाँ पे दिखाया था, एक तो वृद्धा पेंशन योजना, मुख्यमंत्री राज्य वृद्धा पेंशन योजना जो है यूनिवर्सल पेंशन स्कीम के तहत दी जा रही है। ध्यान से फिर देखिए, यूनिवर्सल पेंशन स्कीम में दो चीजें गई है, एक तो बुढ़ऊ लोगों के लिए, मतलब जो वृद्ध हैं तो उनको मिलेगा वृद्धा पेंशन योजना, दूसरा है जो डाइवोर्स वगैरह है उनको मिलेगा क्या, दूसरा चीज मिलेगा। तो यूनिवर्सल पेंशन स्कीम में वृद्धा पेंशन योजना में मैंने बता दिया 60 वर्ष या उससे ज्यादा के लोगों को यह मिलेगा। दूसरी हमने यहाँ पे चर्चा करनी है राज्य आश्रित निराश्रित जो महिलाओं को मिलेगा डाइवोर्स वगैरह के लिए, ठीक है। तो ये पूरी चर्चा यहाँ पे है कि 18 वर्ष से अधिक आयु की महिला जिनके पति की मृत्यु हो गई है पेंशन के लिए पात्र होंगी और इसके लिए पति की जो मृत्यु प्रमाण पत्र है वो दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये और एक चीज, इसके अलावा 18 वर्ष अथवा उससे अधिक आयु की परित्यक्त जो महिला होंगी, 45 वर्ष अथवा उससे अधिक उम्र की एक एकल जो महिला होगी उनको ये मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज की गई है। आगे हम लोग बात करेंगे हमर अपन बजट, ठीक है। ये जो है आपको पता है कि एक बनाई गई है क्या, पोर्टल बनाई गई है, वेबसाइट बनाई गई है, तो आप फाइनेंस जो डिपार्टमेंट है उसमें देखिएगा तो ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सुझाव मांगे गए थे लोगों से कि भाई आप सुझाव दीजिए कि बजट में हम लोग क्या क्या पास करना चाहिए, ठीक है। और सुझाव जो अंतिम तिथि थी वो 16 दिसंबर 2021 थी, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है ये, याद रखिएगा। और इसमें 3 सर्वश्रेष्ठ जो सुझाव देने वाले व्यक्तियों को सम्मानित करने की भी बात की गई थी, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्पज के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात यहाँ पे की गई है, साथ ही साथ ईज ऑफ लिविंग यहाँ पे बात की गई है। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स जो है वो जारी की जा चुकी है, उस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसके भी लिंक दे दूंगा, देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का मतलब आसानी से बिजनेस करेंगे भाई। आप देख रहे हैं कि हमारे हेमंत सोरेन जी बहुत सारी मीटिंग कर रहे हैं बहुत सारे उद्योगपतियों के साथ, तो ये एक सरकार की बहुत अच्छी नीति रही है, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग बात करें तो ईज ऑफ लिविंग मतलब कि हम अच्छे से रह सके, उसके लिए क्या कर रही है सरकार, बहुत सारी जो है चीजें कर रही है। जैसे आपको कोरोना में स्कूल जाने की जरूरत नहीं पड़े, ठीक है, मतलब कोई सर्टिफिकेट आपको लेना पड़े, ठीक है, मान लीजिए कोई जाति प्रमाण पत्र लेना है आपको, निवासी वगैरह कुछ इस तरह की प्रमाण पत्र लेने की सुविधा आपको स्कूल में ही कर दी जाएगी। इस तरह की चीजें अब पिछले वर्ष में घोषणा की गई थी, उतने अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हो पाया, अब आगामी वर्ष में ये अच्छे से इंप्लीमेंट होगा, ये सरकार ने संकल्प ले लिया है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार। आपको पता है पंचायत चुनाव होने वाले हैं, ठीक है, तो जैसे ही पंचायत चुनाव होने वाले हैं तो यहाँ पे सरकार ने आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की यहाँ पे शुरुआत कर दी थी और ये 16 नवंबर से 28 दिसंबर तक से की थी। और बहुत सारे अधिकारी जो हैं ये बिल्कुल पंचायत में जाते थे, ठीक है, उनको दिया गया था ड्यूटी कि भाई आप पूछिए सरकार, आप पूछिए कि लोगों के क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। बहुत अच्छी पहल। पंचायत में 4351 पंचायत और नगर निकाय में 50 नगर निकाय और प्रखंड हो गया 264 और जिला 24, ठीक है। इसमें आयोजित जो है कार्यक्रम होने की बात की गई, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज की गई है, शिविर के जरिए लोक कल्याणकारी योजनाओं से आच्छादित होंगे जरूरतमंद। चलिए हमने समझ लिया कि कोई भी स्कीम वगैरह कैसे लॉन्च करनी है, ये सारी चीजें इसके माध्यम से बताई जाती थी। अब आगे है टोटल बजट कितना है। देखिए 22-23 के लिए 76,273 करोड़ 30 लाख रुपया। उसके बाद राज्य के विकास के लिए पूंजीगत व्यय जो है जरूरी है, इसी के मद्देनजर पूंजीगत व्यय पर 59% की इंक्रीमेंट कर दी गई है और ये 24,827 करोड़ 70 लाख रुपए कर दी गई है। ठीक है, यह प्रस्ताव है। उसके बाद राज्य का सकल बजट जो है वो 1,01,101 करोड़ रुपया का अनुमान किया गया है। ठीक है, तो इन दोनों को आप यदि ऐड करेंगे, ये वाला अमाउंट 76,000 वाला और 24,000 वाला, दोनों को जोड़ के देखिए तो ये आ रहा होगा। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे। उसके बाद इंपॉर्टेंट है कि वित्तीय वर्ष 2020-21 में कोरोना महामारी के कारण देश भर में बहुत ही आर्थिक जो है गिरावट आई। ये सरकार ने कहा कि हमने बहुत अच्छा जो है तीर मारा है और उसमें क्या किया है, तो इसके बावजूद वित्तीय वर्ष 2020-21 में देश के सकल घरेलू उत्पादन में जीडीपी में 7.3% की गिरावट की तुलना में, मतलब ये पूरे देश में इतना गिरावट हो गया, लेकिन हमारे झारखंड में देखिए इतना कम हुआ, मात्र 4.7, मतलब इसको आपको डेटा याद रखना होगा। उसके बाद वित्तीय वर्ष 21-22 में विकास दर कितना है, कांस्टेंट प्राइस पर 8.8% होने का अनुमान है और करंट प्राइस पर ये 14.5% प्रतिशत अनुमानित है। ठीक है, वित्त वर्ष 22-23 में कांस्टेंट और करंट प्राइस पर क्रमशः 6.15% और 10.72% का अनुमान है। उसके बाद आगामी वित्तीय वर्ष 2022-23 में राजकोषीय जो घाटा है वो 11,200 करोड़ जो है 86 करोड़, ठीक है, 286 करोड़ 47 लाख रुपया का अनुमान है, जो कि आगामी वित्तीय वर्ष के अनुमानित जीडीपी का कितना है, जीएसडीपी का 2.81% है। तो राजकोषीय घाटा तो होता ही है, मैंने कहा था, ठीक है, तो अनुमान अभी से ही लगा लिया गया है। उसके बाद क्या किया गया यहाँ पे, अध्यक्ष महोदय, सामाजिक क्षेत्र में समेकित रूप से वित्तीय 2021-22 की तुलना में आगामी वित्तीय वर्ष में 11% की वृद्धि प्रस्तावित है। ठीक है, उसके बाद इसके अंतर्गत स्वास्थ्य, पेयजल, शिक्षा, खाना पीना मिलेगा आप लोगों को, ठीक है, 27% जो है यहाँ पे साफ लिखा गया है, स्वास्थ्य में 27%, पेयजल में 20%, शिक्षा में 6.5% और खाद्यान्न वितरण में 21% की बढ़ोतरी यहाँ पे की गई है। यह बातें यहाँ पे की गई है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं, कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र की बात यहाँ पे की गई है। ठीक है, तो कोविड-19 जैसी महामारी से राज्य के किसानों को राहत देने के लिए झारखंड कृषि माफी योजना के तहत अब तक 2,11,530 कृषकों के खाते में 836 करोड़ रुपए हस्तांतरित की गई है। ये डेटा आपको याद रखना है। उसके बाद जल निधि योजना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंतर्गत क्या किया गया है कि राज्य के सभी जिलों में विशेष जो सिंचाई सुविधा है उसके अंतर्गत 1766 डिप बोरिंग का कार्य एवं 1963 परकोलेशन टैंक का निर्माण करने की योजना। परकोलेशन का मतलब समझते हैं? परकोलेशन का मतलब होता है कि मिट्टी पानी जो खींचती है, ठीक है, तो कितनी जल्दी खींचेगी, जो रेट होती है उसको कहते हैं परकोलेशन, ठीक है। जैसे बालू में आप पानी गिरा दीजिए, खींच लेगी क्या? तो इस तरह से मिट्टी में पानी गिराइए, खींचती है, मगर आप घर के जमीन के अंदर में जो है जो प्लास्टर किया गया है उसमें गिराइए तो नहीं खींचेगी जल्दी, ठीक है। इसका मतलब है मिट्टी के परकोलेशन रेट ज्यादा होती है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात करें तो और क्या बातें की गई हैं, चलिए हम लोग देख लेते हैं। एग्री स्मार्ट ग्राम योजना, इसके अंदर क्या है देखिए, आगामी वित्तीय वर्ष 2022-23 में एग्री स्मार्ट ग्राम योजना के अंतर्गत प्रथम चरण में 100 गांवों का चयन माननीय स्थानीय विधायक की अनुशंसा पर किया जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे गांवों का समग्र विकास किया जाएगा। तो यहाँ पे 100 गांव बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है गोधन न्याय योजना। आपको पता है कि गाय का पालन करना है तो दूध वगैरह प्रोडक्शन होगा, तो उससे संबंधित यहाँ पे योजना है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा गया है कि राज्य उद्यान विकास योजना में गोधन जन योजना के अंतर्गत आगामी वित्तीय वर्ष में पशुपालक जो है, ग्वाला वगैरह जो है, ठीक है, उनसे उचित मूल्य पर गोबर की खरीदारी की जाएगी। ग्वाला का मतलब मैंने यहाँ पर जाति नहीं बताया है, ठीक है, इसको गलत तरीके से ना ले, मतलब जो मतलब गाय वगैरह जो भी पाल रहे हैं उसकी मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। बायोगैस बनाने के साथ साथ जैविक खाद तैयार करने का निर्णय यहाँ पे कार्य किया जाएगा। उसके बाद लगभग 40,000 लाभुकों को स्वरोजगार देते हुए आय का स्रोत बढ़ाने के उद्देश्य से वित्तीय वर्ष 2022-23 में अनुदान पर पशुधन वितरण का लक्ष्य है, ठीक है। उसके बाद प्रतिदिन कितना दूध उत्पादन हो रहा है ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, 80 लाख लीटर। उसके बाद इसको करने का जो लक्ष्य है आगे वित्तीय वर्ष में 22-23 में वो 85 लाख लीटर करने का लक्ष्य है। उसके बाद मॉडल शीतगृह, आपको पता है कि सब्जी वगैरह जो होता है ना, तो उसको आपको जो है कोल्ड जो स्टोर होता है उसमें रखना पड़ता है, नहीं तो खराब हो जाएगी चीज। अब मॉडल शीतगृह आपको पिछला जो बजट आया था उसमें भी बातें की गई थी। कारण सिंपल सा था, आपको पता है कि जो यहाँ पे किसान जो बिल आया था उसमें पता है कि इस तरह की बातें की गई थी कि सरकार जो है बहुत सारी मॉडल शीतगृह जो है बनाएगी। इस तरह से झारखंड सरकार ने भी बनाने की योजना की गई थी। और इस बार जो है 5000 मैट्रिक टन क्षमता के मॉडल गृह जो है शीतगृह वहां पे निर्माण करने की बात की गई है। उसके बाद 2022-23 में 30 करोड़ रुपया का जो है इसमें बजट लगाया गया है, जो कि बहुत कम है, ज्यादा नहीं है। उसके बाद झारखंड राज्य फसल राहत योजना, ठीक है, तो इसमें झारखंड राज्य फसल राहत योजना अंतर्गत किसानों के हित को ध्यान में रखते हुए उन्हें कृषि उत्पादन में आर्थिक नुकसान, मान लीजिए कभी बारिश नहीं हुई, बाढ़ आ गई कभी, ठीक है, तो इस तरह से यदि लॉस होता है तो उसमें जो है कॉर्पस फंड क्रिएट किया जाएगा 25 करोड़ रुपया का, और इसके लिए आगामी वित्त वर्ष 22-23 में कृषि एवं सबर क्षेत्र के लिए 4 करोड़ 37 लाख रुपए का बजट प्रस्तावित है। उसके बाद वाटर रिसोर्स की हम बात करें, प्रत्येक डिपार्टमेंट में हमने यहाँ पे जो है वीडियो बनाया है क्या क्या सवाल पूछे जाएंगे। वाटर रिसोर्स में क्या क्या यहाँ पे योजना है देख लीजिए। स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें चांडिल डैम हो गया, ठीक है, नदी घाटी परियोजना हमने ऑलरेडी बनाया है वीडियो, जरूर देख लीजिएगा, सारा झारखंड का भूगोल टॉपिक जरूर देखिएगा, बहुत वीडियो अच्छी है वो नदी वाली स्पेशली, ठीक है। बहुउद्देशीय घाटी योजना बहुत सारी वीडियो हमने बनाई है। गालूडी बराज, खरकई बराज, ठीक है, खरकई नदी आपको पता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट नदी है जो कि जमशेदपुर में आपको मिलेगी, ठीक है। उसके बाद ये क्या उड़ीसा से बहती है क्या, कमेंट में आंसर करिएगा, ठीक है, मतलब ओरिजिन इसका खरकई का, ठीक है। तो 10 सिंचाई लाभ देने के लिए यहाँ पे साफ लिखा गया है, 10 नहीं हो गया, सॉरी 10 मतलब कि ऐसा ही लिखा गया है। सिंचाई लाभ देने के लिए भूमिगत पाइपलाइन, मतलब भूमि के अंदर जो पाइपलाइन है वो बिछाने की बात की गई है। उसी तरह से पुनासी जलाशय योजना जो कि देवघर और दुमका में स्थित है, हालांकि दुमका में ज्यादा नहीं है इसलिए देवघर ही ऑप्शन में रहेगा, तो देवघर ही टिक करिएगा। इस पर भी हमने वीडियो बनाया था। तो देवघर जिला में और देवघर में तालाब से सबसे ज्यादा सिंचाई होती थी। हमने आपको ट्रिक बताया था कि देवघर में बाबा मंदिर है और तालाब में पूजा कर, जो है नहा के ही आप जाइएगा मंदिर पूजा करने, ठीक है। तो इस तरह से मैंने बताया था कि तालाब से सबसे ज्यादा सिंचाई जो है देवघर में होती है। उसी तरह हमने बताया था कि जो चापाकल होता है, हैंडपंप जो होता है, जो ट्यूबवेल होता है, लोहरदगा में सबसे ज्यादा होते हैं। कैसे मैंने बताया था कि लोहा की क्या होती है, चापाकल होती है, लोहा से लोहरदगा, तो वो वीडियो को भी जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि मिट्टी बांध का जो है निर्माण कर जलाशय, देख लीजिए जलाशय का मतलब तालाब है, तो तालाब ही हो गई यहाँ पे, ठीक है। तो ये इतनी चीजें यहाँ पे बताई गई हैं जो कि अच्छे से पढ़िए इसको। चलिए उसके बाद है मसलिया रणेश्वर मेगालिथ, इसको हमने एक वीडियो बनाया था, ठीक है, झारखंड करंट अफेयर्स में आपको मिलेगा ये वीडियो, ठीक है। उसमें कई सारे हमने टॉपिक बताए थे, उसमें ये भी टॉपिक था उसमें। तो ये दुमका में है और मसलिया दुमका में एक प्रखंड पड़ता है और एवं रणेश्वर प्रखंड में अपेक्षित सिंचाई सुविधा उत्पन्न कराने हेतु 1204 करोड़ रुपए की मसलिया रानेश्वर मेगा लिफ्ट योजना की स्वीकृति दी गई है, जिस पर अगले वित्तीय वर्ष में कार्य प्रारंभ की जाएगा। तो इसको डिटेल में देख लीजिए वो वीडियो, ठीक है। उसके बाद आगामी वित्तीय वर्ष में जमींदार बांधों, तालाबों, 193 मध्यम सिंचाई योजनाओं की पुनर्स्थापन एवं 300 चेक डैम का बजट, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। ग्रामीण विकास ये इंपॉर्टेंट है। मनरेगा, ठीक है, महात्मा गांधी नेशनल रूरल, क्या क्या फुल फॉर्म होगा, MNREGA, पहले नरेगा बोला जाता था, ठीक है। ये वही योजना है जिससे आलू से सोना निकाला जाता है, ठीक है। और राहुल गांधी ने ये बातें कही थी, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। तो national rural employment, G for guarantee, ठीक है, और A for क्या होता है, एक्ट होता है। चलिए, तो और M for Mahatma Gandhi, ठीक है। तो 50 लाख मानव दिवस, मतलब कि 50 लाख मानव दिवस की यहाँ पे चर्चा की गई है। 12 करोड़ 50 लाख मानव दिवस, ठीक है, 12 करोड़ 50 लाख मानव दिवस आगामी वित्त वर्ष में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उसके बाद है प्रधानमंत्री आवास योजना, जिसकी तारीफ जो है यहाँ पे की गई है, क्योंकि ये योजना झारखंड में बहुत अच्छे से की गई है, ठीक है। और यहाँ पे 10,44,321 आवास का निर्माण कार्य पूरा किया जा चुका है। सही में सरकार ने बहुत अच्छा कार्य किया है इसमें। 5,22,435 आवासों का निर्माण अगले वित्तीय वर्ष में पूरा करने का निर्णय किया है और केंद्र सरकार ने भी इसमें थपथपी की थी, ठीक है, बहुत अच्छा काम किया इसमें, इसको बहुत ही अच्छे से याद करिएगा, ठीक है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना, इंटीग्रेटेड एक्शन प्लान, अब ये क्या होता है, देखिए नक्सली एरिया में काम करना है तो आपको एक इंटीग्रेटेड योजना बनानी होगी, उसी को कहते हैं इंटीग्रेटेड एक्शन प्लान। तो ये कई सारे राज्यों में चलती है, ठीक है, जो मतलब कि नक्सल प्रभावित क्षेत्र जैसे उड़ीसा हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, इस तरह से। तो ये प्रति आवास 1,30,000 रुपया और नन आईपी जो होता है, जो जगह है, जिला है, वहाँ पे 1,20,000 रुपया उपलब्ध कराए जाते हैं, जिसमें 25 वर्ग मीटर में छोटे छोटे कमरे, किचन का निर्माण हो पाता है, ठीक है। सरकार यह महसूस करती है कि इतने छोटे कमरों में काम नहीं चलने वाला है, बड़ा कमरा बनेंगे, इसलिए इसके लिए अतिरिक्त जो है 50,000 रुपये प्रति आवास की दर से उपलब्ध कराने की योजना की गई है, तो इसको भी अच्छे से करिएगा। उसके बाद बाबा साहेब भीमराव अम्बेडकर योजना, ठीक है, तो यहाँ पे क्या की गई है बातें कि 6,687 आवासों का निर्माण जो है यहाँ पे करने की बात की गई है, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा सा आप याद रखिएगा, 6,687 आवास, 11,000 नए आवास, ठीक है, की बात यहाँ पे की गई है, तो ये अच्छे से ध्यान रखिएगा। उसके बाद है पलास रिटेल आउटलेट, ये क्या किया गया है कि राज्य में लगभग 2,72,000 सखी मंडलों का गठन किया गया है तथा इसमें 34 लाख परिवारों को जोड़ा जा चुका है। आगामी वित्तीय वर्ष में 10,000 नए सखी मंडल का गठन तथा 20,000 सखी मंडल को चक्री राशि एवं 74 लाख सखी मंडलों को सामुदायिक निवेश राशि उपलब्ध कराने का लक्ष्य है। इन सखी मंडलों द्वारा उत्पादित वस्तुओं की बिक्री हेतु बड़ी संख्या में पलास रिटेल आउटलेट बनाए गए हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद पंचायती राज से सवाल पूछे जाएंगे, तो 15वीं जो वित्त आयोग है, ठीक है, 22-23 में, तो अनुदान मद में जैसा कि हमने अनुदान की बात की गई थी, ठीक है, तो मनरेगा की हमने बात की थी, पंचायत में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और फाइनेंस जो कमीशन होता है झारखंड में जो बनता है वो जो है गवर्नर करता है, ये भी याद रखिएगा। 1,293 करोड़ रुपया, ठीक है, ये राशि प्राप्त होने की संभावना है, ठीक है, तो याद रखिएगा। इसमें जिला परिषद को 10%, पंचायत समिति को 15%, तो ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डेटा आपको याद रखना है। उसके बाद कॉमन सर्विसेज सेंटर, ठीक है, CSC जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है, तो ये बनाने की बात की गई, इसमें 45 करोड़ व्यय का प्रस्ताव है, ये बस याद रखना है। उसके बाद पंचायत ज्ञान केंद्र, ठीक है, तो ग्राम पंचायत भवन को ज्ञान केंद्र के रूप में विकसित करने की बात की गई है, ठीक है। तो सवाल पूछा जाएगा कि पंचायत ज्ञान केंद्र क्या है, तो ग्राम पंचायत भवन को ही ज्ञान केंद्र में कन्वर्ट करने की बात की गई है, ठीक है। तो इसमें 21 करोड़ रुपए का प्रस्ताव है, ये इंपॉर्टेंट है। और आगामी जो बजट है इसमें पंचायत राज के लिए 2015 करोड़ 47 लाख रुपए का बजट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है।